LMT driver unit कितने लगा सकते हैं, ठीक है? तो इसके बारे में बात करेंगे तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे, स्किप ना करें, ठीक है? जैसे हमारे पास ये यूनिट है, ठीक है? ये यूनिट दो ओम्स पर कितने लगाएँ, चार ओम्स पर कितने लगाएँ, आठ ओम्स पर कितने लगाएँ, ठीक है? और आपकी जो दूसरी लाइन दी हुई होती है LMT की, ठीक है? चौरासी ओम्स, ठीक है? सौ वोल्ट, सौ ओम्स, 125 वोल्ट, 125 ओम्स, 250 वोल्ट, 250 ओम्स, ठीक है? तो इस पे हम कितने कितने हॉर्न लगा सकते हैं, कितनी कैपेसिटी होती है हॉर्न लगाने की, हर एम्पलीफायर की बताऊंगा, कोई भी एम्पलीफायर हो, आहूजा, एस्को, कैप्शन कोई सा भी हो, ठीक है, सबकी बताऊंगा कि कितने हॉर्न लगाने की कैपेसिटी होती है दो चार आठ की, ठीक है? कुछ में होती है लाइन चार और आठ की, ठीक है? तो ये भी बताऊंगा मैं, ठीक है? तो वीडियो में लास्ट तक बने रहा, स्किप ना करें। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, जैसे कि हमारे पास ये एस्को का एम्पलीफायर है, क्योंकि मुझे एस्को जो है बहुत अच्छा लगता है चलाने में, ठीक है? तो एस्को ही चलाता हूँ मैं, दो तीन मेरे पास एम्पलीफायर है एस्को के, ठीक है? एस्को जो है वो नंबर वन है हॉर्न के काम के लिए, ठीक है? तो हम इस पर कैसे क्या चलाएं, ठीक है? और आपके पास और भी है अदर एम्पलीफायर तो भी अच्छी बात है, आपका अच्छा चल रहा है, आहूजा भी अच्छा चलता है, और भी एम्पलीफायर कहिए कहें जो अदर ब्रांड है लोकल, और वो भी बहुत अच्छे चलते हैं, ठीक है? तो इसके बारे में बात कर लेते हैं पहले, ठीक है? तो इस पे जैसे कि ये मेरा एम्पलीफायर है 240 वाट एस्को का, ठीक है? तो इसके ऊपर कितने हॉर्न डाल सकते हैं हम, 240 वाट है, ठीक है? तो अगर आप किसी दुकान पर जाओगे लेने तो 15 से बीस हज़ार रुपये में आपको ये मिल जाएगा, सत्रह अठारह उन्नीस में भी मिल जाएगा, ठीक है? अब आप इस पे अगर हॉर्न डालने की बात एम्पलीफायर पर पूछोगे दुकानदार से तो पता है आपको क्या बोलेगा, भाई इस पे 20 हॉर्न डाल सकते हैं हम, 20 हॉर्न आपका बहुत मस्त चलाएगा, ये है वो है, मतलब इतना आपको बहका देंगे कि आप जो है बहुत खुश हो जाओगे कि भाई 20 हॉर्न चला सकता है ये। ऐसा नहीं होता है, ठीक है? मैं बताऊंगा कितनी कैपेसिटी होती है हॉर्न की, ठीक है? 200 वाट, 300 वाट, 400 वाट, 500 वाट, ठीक है? तो इसकी मैं कैपेसिटी बताऊंगा कि कितने हॉर्न की होती है, ठीक है? क्योंकि मैं जो चला रहा हूँ ना उसी को बता रहा हूँ, ठीक है? मेरे पास एम्पलीफायर बहुत हैं, ठीक है? सब तरीके के हैं मेरे, मतलब हॉर्न वाले तो काफ़ी हैं मेरे पास, देख देख सकते हो, ठीक है? ये ठीक है, ठीक है। तो आपने देखा ये सब मेरे हॉर्न वाले एम्पलीफायर हैं, ठीक है? मुझे सबकी पता है कौन सा कितने पर खराब हो जाता है, कौन सा कितने हॉर्न चला सकता है, उठा सकता है, अच्छी आवाज़ उठाएगा, ठीक है? तो इस चीज़ का ध्यान दें। सबसे पहले बात कर लेते हैं दो ओम्स की, 240 वाट की, ठीक है? दो ओम्स की आप इस पर दो हॉर्न चलाओगे, एक हॉर्न चलाओगे, मस्त चलेगा, बढ़िया चलेगा, ठीक है? तीन भी लगा दोगे तब भी हार नहीं मानेगा ये, चार लगा दोगे फिर भी हार नहीं मानेगा, मगर इसकी कैपेसिटी जो है ओनली छः हॉर्न की है, छः से सात भी आप लगाओगे तो नहीं चलेगा सही, ठीक है? क्योंकि आप लाइन डालोगे देख रहे हो लाइन आप कितनी लंबी कर रहे हो उसका भी मैटर करता है, ठीक है। आप लाइन जो है वो बढ़िया डालें, ठीक है, कॉपर प्योर डालें, प्योर कॉपर का, जिससे कि आपकी आवाज़ जो है वो अच्छी उठाएगा, ठीक है। छः हॉर्न डाल दो आप कितनी भी लंबी लाइन पर, ठीक है, इसकी आवाज़ जो है बहुत ज़्यादा तेज़ होगी, बहुत बढ़िया होगी, ठीक है। तो इसका ध्यान रखें। LMT भी चला रहे हो तो आप पाँच से छः ही चलाएं। सौ वोल्ट की लाइन मैचिंग है इसमें, सौ वोल्ट दिया हुआ है इसमें, इस पर आप एल टी चलाओगे तो छः हॉर्न ही चलाओगे, ठीक है, इससे ज़्यादा आप नहीं लगा सकते और ये बढ़िया चलाएगा, ठीक है। सौ वोल्ट पर आपको लगाना है, ठीक है। एल टी यूनिट उसकी सौ वोल्ट की उसमें लाइन मैचिंग लगी होती है सौ वोल्ट की, इसलिए, ठीक है, ज़्यादा ना लगाएं, ज़्यादा पे आपका यूनिट ही ख़राब हो जाएगा, ठीक है, ट्रांसफार्मर है जल जाएगा, तो इसलिए आप ना लगाएं ज़्यादा पर, ठीक है। अब बात कर लेते हैं चार ओम्स आठ ओम्स की। चार ओम्स आठ ओम्स जो है आपका जो लंबी लाइन ज़्यादा पड़ जाती है उसमें आप डाल सकते हो ज़्यादा पे, क्योंकि वो लाइन को जो हैंडल कर लेगा, ठीक है, उसमें जो एक्स्ट्रा मतलब वोल्टेज होगा, ठीक है, वो लाइन को हैंडल करके मतलब आपका जो वहाँ तक लाइन पर पहुँचाएगा वोल्टेज वो अच्छे मिलेंगे वहाँ पर। आप दो से चार पर लगाते हो, ठीक है, या आठ पर लगाते हो, तो ये अगर लंबी लाइन है तो आप डाल सकते हो, ठीक है। पास में लाइन है तो आप दो ओम्स पर ही चलाओ, चार ओम्स पर ही चलाओ, ज़्यादा दूर ना करो, ठीक है। आपके एम्पलीफायर की भी बात होती है, एम्पलीफायर में दो ओम्स है तो आप ज़्यादा में ज़्यादा बीस, पच्चीस, तीस मीटर की दूरी पर दो ओम्स पर ही चलाएं, बहुत अच्छी रिस्पॉन्स देगा यूनिट, आपका अच्छा आवाज़ देगा। और आप चार ओम्स आठ ओम्स है आपके में, ठीक है, तो आप चार ओम्स पर ही लगाएं, अगर तीस से चालीस मीटर की दूरी है, ज़्यादा न लगाएं, ठीक है। आप अगर थोड़ी ज़्यादा हो रही है तो आप आठ ओम्स पर लगा सकते हो, वरना आप लाइन मैचिंग यूज करो। लाइन मैचिंग यूज करोगे तभी आपको दूर ज़्यादा आवाज़ सही मिलेगी। जैसा कि एल टी यूनिट है LMT, उसमें लाइन मैचिंग होती है, वो हमारे चाहे पास में लगे चाहे दूर लगे, आवाज़ बहुत बढ़िया देता है। क्यों देता है? उसमें लाइन मैचिंग लगी होती है, वोल्टेज जो है उसे फुल मिलते हैं, ठीक है। सौ वोल्ट की लाइन मैचिंग लगी होती है, सौ वोल्ट वाल आप लगा दो, अच्छा रिस्पॉन्स देगा, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। और आप अगर चौरासी पर लगा देते हो तो आपको जो आवाज़ है वो कम मिलेगी, ठीक है। आप सौ वोल्ट पे लगाओगे तो आपको आवाज़ अच्छी मिलेगी, और आप 125 वोल्ट पर लगाओगे तो आपका यूनिट जो है वो ख़राब होने का डर है, और यूनिट का ट्रांसफार्मर ख़राब होगा तो आपका जो मेन ट्रांसफार्मर है एम्पलीफायर में उस पर लोड पड़ेगा, वो भी ख़राब हो जाएगा, जल जाएगा, तो ना लगाएं ऐसे, ठीक है। अब कर लेते हैं 250 वोल्ट की, 250 की। तो 250 वोल्ट की लाइन मैचिंग लेके आओ और लगाओ, ठीक है, तब आपको आवाज़ और भी बढ़िया मिलेगी। कितनी भी दूर हॉर्न डाल दो आपके अच्छे चलेंगे, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। तो कोई सा भी एम्पलीफायर है आपके पास 80 120 वाट, तो इस पर ज़्यादा हॉर्न ना चलाएं, ठीक है। दो तीन हॉर्न डाल सकते हो 120 वाट पर, ठीक है, बल्कि दो ही चलाओ आप अच्छे चलेंगे, ठीक है। और चलाने के लिए तो आप कितने भी डाल दो, उसमें क्या होगा, सब चलेंगे, ठीक है, आपका ख़राब हो जाएगा, कोई फ़ायदा नहीं निकलेगा।
तो ऐसा है, आप अगर पास 300 वाट का है एम्पलीफायर तो आप आठ हॉर्न डाल सकते हो, ठीक है। और आपका ऊपर है, जितने कम यूनिट चलाओगे या हॉर्न चलाओगे उतनी अच्छी क्वालिटी मिलेगी, उतनी अच्छी आवाज़ मिलेगी। जितने ज़्यादा चलाओगे उतनी मतलब कम, ठीक है। सभी एम्पलीफायर की बात कर रहा हूँ मैं। जितने ज़्यादा हॉर्न चलाते हो आपको रिस्पॉन्स नहीं मिलता है सही, तो आप कम हॉर्न चलाइए, उसकी कैपेसिटी जो वो कम की है, आप चला रहे हो उस पर ज़्यादा, तो ना तो आपको आवाज़ सही मिलेगी ना आवाज़ ज़्यादा मिलेगी। इस चीज़ का ध्यान रखें। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।